बैया की शुदी आई रे राखी बादन खोमाई एक बहन अपनी पीहर में जाती है जब उसका भाई लेने नहीं आया तो राखी को लेकर के आज पीहर में पहुची तो देखा है वबतों क्या हुआ उसके साथ में अर ये भाईया की शुदे आई रे राखी बादन खोमाई और लेरा खीपी हर कोमाई लेरा खीपी हर कोमाई पाव जनी लेयो गेट लगाई आज बोदों किया पीहर में राखी लेकर के पहुची तो देखा है भावी ने आज उननत के लिए दरवाजा लगा लिया और विचार करती ही बोली मन मेरोय खुलाई रे राखी बादन खोमाई और ये भी मलहर आप लोग शुन रही है सिम्र धन्षी करेल वालों कि माध्यम से और में मनी सास्ती मैं पुरी से आज वो बेहन मन में गवडाती ही विचार करती ही कहने लगी है मात पिता विन पीहर शुनों विचार करती ही कहने लगी मेरा बड़ा दुर भाग है जो कि मात पिता हमारे इस दुनिया संसार को छोड़ करके चले गए लेकिन आज पीहर में एक पहाई है वो भी मेरी भावी के बंदर में है अब क्या करूँ मात पिता विन पीहर शुनों वहिना के विन भाईया शुनों राखी बिन शुनी कलाईरे राखी मानन खुआए राखी बिन शुनी कलाईरे राखी मानन खुआए भाईया की शुधियाई है रखी मानने खुळाई और विचार करती हुई कहने लगी कहने लगी यह प्रभू पीहर में माता पिता नहीं और सस्राल में साथ सुर नहीं और जिस बेन का पती इस दुनिया में नहीं है तो समझो इस दुनिया संसार में उसका कोई नहीं है साथ ससुर बिन सस्वरा शूना पत बिन रई रखुराई दे रखी बादन कुआई कहने लगी ऐसा मेरा नशीब जो कि पीयर में माता पिता नहीं सस्राल में साथ ससुर नहीं है और वो भी दो चार वरस उजर जाने के बाद में मेरे पती मेरा साथ चोड़ करके चले गए लेकिन इस पावन तेवहार साबन के महीने पे एक भाई की याद एक बहन को बड़ी आती है तो वो बहन आज मेना बुलाए गाघी को लेकर अपने पीयर को गई भैया की शुदी आई रे रखी मादन को आई भैया की शुदी आई रे रखी मादन को आई झाई झाई झाल